पालतू जानवरों का कॉम्पिटिशन होने वाला है पालतू जानवरों का कॉम्पिटिशन वो सब अपने कर्टब दिखाएंगे मैंने सुनाया कि मैं सुमरे उशो की जाज होने वाली है हाँ वाकई इसमे तो बहुत मजाएगा मैं तो अपना पालतू डॉगी लेकर जाऊंगा और मैं अपनी छोटी सी चीरिया को लेकर जाऊंगा और मैं तो अपने प्यारे तोती कुकु को लेकर जाऊंगी खेर मुझे तो पता है कि मैं ये शोट जी जाऊंगा क्योंकि मैं अपने साथ परशन बिली ले जा रहा हूँ जानते हैं वो पूरे देश में कहीं नहीं मिलती और वो बहुत महेंगी है मज़ा तो काफी आएगा पर तुम्हारा क्या होगा मिट्सुओ क्या मैं अरे कब आओ छोड़ भी दो मिट्सुओ को इतना परशान मत करो तुम ठीक है नहीं करता जाओ काफी मज़ा आएगा मुझे यकीन है तुम ही चीतोगे नहीं नहीं आजकल तु डॉगीज और बिल्ली भी कुछ जयादा ही सुन्दर होते हैं याद रखना अगर तुम हार गए तो तुम्हारे लिए शन की बात होगी अरे दोस्तों तुम सब रुक जाओ मिच्सू को भी कम मत समझो मिच्सू अभी कुट्य बिल्यों को हरा ही सकता है पता नहीं ये सब लोग अपने आपको क्या समझते है मुझे जल से जल दिख पाल तु जन्वर का इंतिजाम करके जीतना ही पड़ेगा मुबारक हो मत समझो तुमने ये पत्रियों का जीत ली है तब तो मैं मिच्सू मिरे कभी ऑटोग्राफ ले पाऊंगा मजाएगा अरे हाँ लगता है इस काम के लिए मुझे रूबोट का इस्तमाल करना पड़ेगा किसी के पास तो प्यारा सा जादवर मिली जाएगा अरे वाह लगता है ये काफी सुनर है हलो अरे तुम को नो मैं तो पर्मैन हूँ वैसे आपको ये जॉगी बड़ा ही प्यारा है उसे चूना भी मात वैसे अगर तुम इसे चूना चाहते हो तो पहरे तुम्हें अपने हाट से धोने होगे क्या का आपको लगता है मुझसे कोई बिमारी हो जाएगे अरे हाँ ये ठीक है अरे वाह कितना प्यारा डोगी है आओ मेरे पास ये क्या हो रहा है कितनी गलत बात है मैं तो एक बपी को में ने पकड़ पाया अरे ये डोगी या क्या क्या द só वैसे ये डोगी दिखने में इतना कुछ कहास नहीं है मुझे नहीं अच्छा लगा या लगता है मैंने जो कुछ भी कहई से समझ में आगया मुझे लग रहा है मैंने जूगा था वो गलत था वैसे ये ढॉगी इतना भी बुूरा नहीं है हेलो क्या तुम मेरे काम करोगे शुक्रिया डॉगी मेरी मदद करे लिए बहुत बहुत शुक्रिया हम् वैसे ये ढॉगी इतना कुछ खास नहीं है और सुन्दर भी नहीं दिखता छो भी हो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा अच्छा सुनो मैं ये कैन है ना ये फैक रहा हूँ ये जाके तुम पकड कर लेके आओगे समझ गए मेरी बात जाओ मुझे लगता है तुम्हें कोई डॉगी मिल ही गया तुम कौन सा कर्टब करोगे तुम सब बहुत पुरे हो हाल तुम बखवास करते रहते हो जानते हो पर मैंनी ये डॉगी मुझे तौफ़े की रूप में दिया है ये बात कभी बूलना मत हाँ क्या तुम सच कर्टब बहुत अच्छ दिखाएगा वो तो है तो क्या अब तुम हमारे सामने कुछ कर्टब दिखाऊगे ने ने ये अभी कोई कर्टब नहीं दिखाएगा उसके लिए तुमें शोका इंतिजार करना पड़ेगा डिंगे हाक नबंद करो मुझे नहीं लगता है इस डॉगी को कुछ कर्टब आते है वो कर सकता है वो आराम से करता है वो उसे करने क्यों नहीं देते हैं यह ठीक है रहा है यह ठीक है सुन तुम वैसा ही करना जैसा मैंने तुमें सिखाया है समझे यह मैंने क्यान ठेका जाओ जाकर लिकर आओ अच्छा तो ये है जो पर्मेन तुम्हें तौफे में दिया है जूटी तारिफ नहीं का दे चाहिए मिजसो तो हमेशा जूट बोलता है वैसे पर्मेन तो तुम्हें जानता ही है इसलिए अपनी तरफ से पूरी कोशिश करना ये तो बहुत ही भद्दा सा जोगी है मुझे क्या करना चाहिए क्या करूँ मैं अब क्या करूँ मैं ये कोई समझदार और अच्छा जानवर ढोड़ना पड़ेगा पर मैं तो याखी इस बार मेरा प्लैन काम्याब हो जाएगा मैंने ये तोता पालतु जानवरोग की दुकान से जो लिया है अब ये गाना गाना पन करो मिट्सू बाजार से मेरे लिए सामान ला दो मम्मी आ गई हाँ हाँ मैं जा रहा हूँ मम्मी पाको बोड़े हो यहाँ पर मुसीबत आ गई है इसे भी अभी बजना था पाको मुझे माफ करना पर अब मैं नहीं आ सकता प्लीस जल्दी आओ मैं तुम्हें इंतजार कर रहे हो इस पाको की बच्ची ने भी मुझे परिशान कर रखा है मिट्सू अब क्या अब तो मेरे पास और कुई चारा नहीं है मैं तुमसे पाप में मिलता हूँ हाँ बोलो क्या बात है मुझे तुम्हें बुला रही है मुझे लेकिन मुझे क्यों बुला रही है क्या बात है मुझे बजार भीच कर कुछ सामान मंगवाना चाहती है सू जल्दी आओ हाँ हाँ अभी आया मम्मी मुझे गूपन मिले है क्या तुम्हे तुम्हें अकल होंई चाहिए तुम्हें चुटी से काम के लिए क्यों बुलाती हो एक तुम्हें तुम्हें फ्री का खाना खिला रही हुँ छुक्रिया पर फिलहाल मेरे पास विल्कुल वक्त नहीं है चलता हूं जाओ जाओ, मुझे तुम्हारी बिल्कुल से रहता है इस पाको कुत मैं, इसी की होजा से आज मुझे फिर देर हो गई ओ, सारे का मुझे ही करने पड़े अरे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, अगर तुम यही थे तो फिर बजार की नहीं देर इसे कोशिश करता हूँ अरे, वो बुल-बुल दिखाए नहीं दे रही, पता नहीं कहा गई, पूछता हूँ अरे, पर मैं, दरसल मैंने उस बुल-बुल को थोड़ी देर पहले ही बेच दिया है कहा जाता है कि वो बुल-बुल काफी लोगों का पेट्शो जिदवा चुकी है बता नहीं, हमीशा मेरी साथी ऐसा क्यों होता है, एक पैट मिल गया था, वो भी चला गया, आप क्या करूँ समझ क्या, मेरी पास तो एक ऐसा पैठे जो हर समय मेरी मिदद करता है, चलो आप सभी को बता दिया गया है कि आज की इस कॉम्पेटिशन की जज है मिशु मेरे और हम थोड़ी ही देर में इसके विशेता का नाम खोशित कर देंगे, पर उससे पहले हम अपने अगले प्रत्योगी को बिलाते हैं, और वो बहुत अच्छा है, और वो है मिद्सुओ का पैट वो भी को अपना पालतु जानवर बनाया? यह तो काफी मुश्किल लग रहा है, तो मिद्सुओ तुम्हारा पालतु जानवर हर लेवल को पार कर लेगा, वो इन सब को असानी से पार कर लेगा, अगर तुम तयार हो तो हम शूरू कर सकते हैं, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करना, क्या बात है? क्या का तुम एक बंदर की तरह नहीं कुदना चाहते? मुझे मना मत करो, मेरी इसका सवाल है, मैं इसके लिए तुम्हें के लिए बिदूँगा? जाए-इस नहीं करते हैं, एकमिन निबे तुम्हे इस तरह कुदना होगा, देखो हए इस तरह, देखा के नहीं? तुम दो तुम्हे तम्हेर आपट से जादार करते हो चलो, कोई बात नहीं, कुछ और करते हैं खो, आप इस पार अच्छे से करना हो अब क्या हुआ तुम ये भी ने कर पाओगे देखो इसे ऐसे करना होता है संगी अरे एक बार दो करके दिखो ये क्या कह रहे हो क्या तुम मेरी तेरा इंडंडो के साथ नहीं चल सकते ये देखो इंडंडो के साथ तुम्हें परीच पारा अरे अब क्या होगा ठीक है ठीक है काफी हो गया तो आप जेजिस की टीम ये फैसला करेगी तीन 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 तो मिट्सु मेरे आप कितने मार्क्स देना चाहेंगी दस दस मार्क्स तो फिर रिजर्ट्स आ चुके हैं मित्सो मिरे नहीं उन्हें 10 ोजिद दिये है! चलो मित्सो मिरे से की उन्हें मित्सो को ne 10 üzerat क्यों दिये है! तो बताईए.. वैसे मैं भी मित्सो के पैट को तीन पैट को तीन पाइंज देने वाली थी लेकिन सच मूच उसके पैट ने то मिट्सो को ही पैट बना दिया इसलिए मैंने उसे पूरे दस पॉइंटे डिये यह तो अजीब बात हो गई हमें से किसी ने भी यह नहीं सोचा था कि यही नाम मिची को लेकर जाएगी है ना साबू जीत के बाद आपको प्यासा मैसुस हो रहा है मिची को मुझे तो बहुत खुशी हो रही है अब से यह तोदा मेरा सबसे प्यारा दोस बन गया है यह गाता है तो मेरे दिल से भी आवाज निकलती है इसकी जगा मैं जीत सकता था लेकिन नहीं जीत पाया तुम बहुत गंडे हो मुबी यह सब तुमहरी वजह से हुआ है समये क्या कहा तुमने कि मैं भी बहुत गंडा हो मैं तुम्हें तभी मापनी करेंगा और मेरे मुझे रही थे तो तुम्हें पागल है बेवचा लड़ रहे है पर फिर भी मुझे इनका समझोता करना ही